कांग्रेस की महासचिव Priyanka Gandhi इंडिया गेट पहुंची और यहां सांकेतिक धरना दिया। गुलाम नबी आजाद भी उनके साथ थे, उन्होंने अपनी ओर से प्रतिक्रिया दी। क्या कुछ था उस दौरान माहौल, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में।
महिलाओं की सुरक्षा के मुद्दे पर कांग्रेस महासचिव Priyanka Gandhi इंडिया गेट पर धरने पर बैठी। Priyanka Gandhi इसके अलावा जामिया मिलिया इस्लामिया विश्वविद्यालय के छात्रों पर हुई पुलिस की कार्रवाई को लेकर भी धरने पर रही। दरअसल जामिया में प्रदर्शन के दौरान कई छात्राएं घायल हो गई। छात्राओं का आरोप है कि दिल्ली पुलिस ने उन पर हमला किया, साथ ही कैंपस में आंसू गैस के गोले छोड़े। Priyanka Gandhi के साथ साथ उनके समर्थक भी धरने पर बैठे। कांग्रेस महासचिव ने कहा है कि देश गुंडों की जागीर नहीं है। दूसरी तरफ जगदीश टाइटलर भी धरने पर बैठे। आपको बता दें कि टाइटलर पर सिख दंगे का आरोप है।
देखिए, सरकार ने संविधान पर वार किया है, छात्रा छात्राओं पे, छात्र पे वार किया है, हमला किया है। ये हमारी देश की आत्मा पे हमला है। नौजवान है वो देश की आत्मा होती है। विश्वविद्यालय पढ़ने के लिए जाते हैं, शिक्षा लेने के लिए जाते हैं। आप इनकी लाइब्रेरी में घुसे हैं, इन्हें वहां से घसीट के आपने पीटा है। हमारा देश एक लोकतंत्र है, ये तानाशाही नहीं है। कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस का एक एक लीडर, एक एक कार्यकर्ता संविधान के लिए लड़ेगा, इस सरकार की तानाशाही के खिलाफ लड़ेगा, जवाब मांगेगा और छात्र छात्राओं के साथ खड़ा रहेगा। महिलाओं पर रोज रोज अत्याचार हो रहा है, उस पर बोले, रोजगार पर बोले।
दूसरी तरफ कांग्रेस नेता और राज्यसभा सांसद गुलाम नबी आजाद ने कहा कि सरकार बिल नहीं लाती तो विद्रोह नहीं होता। जो हो रहा है उसके लिए सरकार जिम्मेदार है। कांग्रेस कुछ नहीं कर रही, सारी पार्टियां बिल के खिलाफ थी, फिर भी इसे लाया गया।
कांग्रेस पार्टी की तरफ से प्रोटेस्ट है और सब धरने पे बैठे हैं इंडिया गेट पे। ये जो पुलिस ने कल लाठी चार्ज किया है दिल्ली जामिया के स्टूडेंट्स पे, लाइब्रेरी में, बाथरूम में, टॉयलेट में घुस घुस के मारा है और यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन की परमिशन के बगैर ऐसा किया गया है। यूनिवर्सिटी प्रेमाइसिस में जब कभी भी पुलिस को घुसना होता है उसमें अनुमति चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन की, वाइस चांसलर की रिटर्न परमिशन चाहिए। यहाँ कोई ऐसी परमिशन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से पुलिस को नहीं दी गई और उनकी एडमिनिस्ट्रेशन की अनुमति के बगैर पुलिस घुसी और कैंपस में जाकर, बाथरूम में जाकर, टॉयलेट में जाकर और लाइब्रेरी में जाकर लड़के और लड़कियों को पीटा है। पूरा देश इसकी निंदा करता है और यही कारण कि हम लोग।
के सी वेणुगोपाल, पूर्व रक्षा मंत्री ए के एंटोनी, अहमद पटेल और पार्टी के अन्य नेता भी धरने पर बैठे हैं। इस बीच खबर है कि तीन मेट्रो स्टेशन को बंद कर दिया गया है। डी एम आर सी के मुताबिक पटेल चौक, केंद्रीय सचिवालय, उद्योग भवन मेट्रो के एंट्री और एग्जिट गेट को बंद किया गया। साथ ही पटेल चौक और उद्योग भवन मेट्रो स्टेशन पर मेट्रो नहीं रुकी। आपको बता दें कि रविवार को दक्षिण दिल्ली में भीड़ ने पुलिसकर्मियों, आम नागरिकों व मीडिया को निशाना बनाया था। स्पेशल डेस्क, Khabrain Abhi Tak.